CSE. So one year the Hindu revision series का ये आपका थर्ड क्लास है। लास्ट टू क्लास में हम लोगों ने टेन से ट्वेल्व टॉपिक्स मतलब हर क्लास में डिस्कस किए हैं। सो, आज जो topics that we are going to discuss, Indus water treaty है आपका, उसके बाद सन के कुछ बेसिक मतलब जो सूरज है उसके कुछ बेसिक स्ट्रक्चर है that we are going to discuss. इसमें एक प्ला, प्लाज्मोडियम वाइवेक्स के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे और इसी के अंदर दो टॉपिक्स और हैं, that is relapse drug क्या होती है और जी सिक्स पी डी डेफिशिएंसी क्या होती है। उसके बाद ट्रैफिक है, लॉया जिरगा क्या है, राइट टू इंटरनेट एक्सेस है, नाइनटीन्थ अमेंडमेंट है, रीफ शार्क है। तो ये सब टॉपिक्स हैं, डिस्कस करेंगे। नोट्स मैंने आपको बताया था कि किस तरीके से प्रिपेयर करना है। ये आपका ए फोर साइज पेज है, इसमें ऐसा बीच में लाइन खींच के और शॉर्ट में चीज़ों को नोट डाउन कर लेना। This is again very important for you. तो इस तरीके से आप ऐसा नोट कर सकते हैं। तो इसमें फिर आप रिवीजन भी जिस हिसाब से है वो आप अपना रिवीजन भी कर सकते हैं। सो डेली बेसिस में ये आपकी क्लासेस ऑलमोस्ट जैसे ऑलमोस्ट ये क्लासेस आपकी चलती रहेंगी जब तक आपका एग्ज़ाम है। कंटिन्यूस सैटरडे संडे ऑफ हो सकता है, but I will inform in advance. तो so this session is present presented by me, my name is Saurabh Pandey. आप ias एग्जाम के लिए Unacademy से जुड़ सकते हैं। अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो जितने भी सब्जेक्ट्स आपको पढ़नी है उन सभी की लाइव क्लासेस आपकी होती हैं। इंडिया के top educators के द्वारा भी प्राइस हाइक होने जा रहा है। तो अभी G S plus optional, G S plus optional की अगर आप बात करें तो ये इसका कॉम्बो सब्सक्रिप्शन आप ले सकते हैं। You can use this code S P L I V E और अगर आप ये कोड इस्तेमाल करते हैं तो बहुत सारे जो बेनिफिट्स हैं वो आप अवेल कर सकते हैं, प्राइस रिडक्शन और बहुत सारे जैसे बुकलेट्स हैं और कई सारे जो बेनिफिट्स हैं वो आप अवेल कर सकते हैं। ये जितने भी सब्जेक्ट्स आपको पढ़ने पड़ते हैं, Unacademy के बुकलेट्स भी हैं इसके ऊपर, तो ये भी आपकी जो है क्योंकि सारे जितने सोर्सेस आपको पढ़ने पड़ते हैं उन्हीं से ये बुकलेट्स आपकी बनाई गई, तो ये भी आपको साथ में ही मिलेगा अगर आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं, कॉम्बो सब्सक्रिप्शन लेते हैं वन ईयर का, टू ईयर्स का। आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में आपको सेपरेट मेंटर असाइन होते हैं और जैसे ये अमाउंट आप देख रहे हैं इसमें सारे जीएस प्लस ऑप्शनल ये सारे सब्जेक्ट्स आपके इंक्लूडेड हैं, मतलब जितने भी General Studies के सब्जेक्ट्स हैं, ऑप्शनल है, सब कुछ इसमें included, including test series, prelims, mains और ऑप्शनल के। तो बहुत ग्रेट बेनिफिट्स हैं, तो ये आप ज़रूर से अवेल करें। तो देखो पहला टॉपिक है इंडस वाटर ट्रीटी के बारे में। तो यहाँ पे आपको इंडस वाटर ट्रीटी के बारे में जो बेसिक फैक्ट्स याद रखने हैं कि ट्रीटी साइन कब हुई है, नाइनटीन सिक्सटी में। ये फैक्ट आप याद कर लो, नाइनटीन सिक्सटी में ये ट्रीटी आपकी साइन हुई है, तो ये एक फैक्ट आपकी है। और यहाँ पे जो रिवर्स हैं, जैसे फॉर एग्जांपल ईस्टर्न रिवर्स हैं, रावी, सतलज और ब्यास, रावी, सतलज और ब्यास, ये आपकी एलोकेट की गई है इंडिया के लिए, मतलब इंडिया का इस इसमें आप कह सकते हैं कि कंट्रोल रहेगा। और जो वेस्टर्न रिवर्स हैं, इंडस, झेलम और चेनाब, ये आपको एलोकेट की गई है पाकिस्तान को। तो यहाँ पे सिर्फ फॉर एग्जांपल जो भी domestic specific specified domestic non consumptive agriculture use है वही परमिटेड है। अगर इन रिवर्स पे इसके अलावा किसी पर्पस के लिए इंडिया uh, जो है स्टेप लेता है तो वहाँ पे इशू जो है अंडर इंडस वाटर ट्रीटी वो रेस किया जा सकता है पाकिस्तान के द्वारा। इसमें इस ट्रीटी को साइन करने में जो एक इंटरनेशनल बॉडी इन्वॉल्व थी वो आपकी वर्ल्ड बैंक थी। ये भी पॉइंट आपको ध्यान में रखना है। अब क्या है कि जैसे आ, कई सारे डैम्स भी हैं, कई सारे डैम्स भी आपके कंस्ट्रक्ट किए गए हैं जिससे कि जो पानी है जैसे ईस्टर्न रिवर्स का उनको प्रॉपर तरीके से इस्तेमाल किया जा सके। जैसे भाखड़ा डैम है सतलज रिवर पे, पोंग डैम है पेंडोर डैम है ब्यास रिवर पे, थीन या रंजीत सागर डैम है रावी रिवर पे। तो ये आपका मैच द फॉलोइंग से रिलेटेड बेसिक फैक्ट्स हैं, आपको इनको ध्यान में रखना है। आ, उसके अलावा जैसे आ, जैसे ये एक आप याद रखना शाह शाहपुर कंडी प्रोजेक्ट है, ये शाहपुर कंडी प्रोजेक्ट भी है, ये utilising the water coming from Thein dam जो रंजीत सागर है, तो ये डैम आपको याद रखना है, मतलब रावी रिवर का है, उसके ट्रिब्यूटरी पे है। तो ये एक पॉइंट आपको याद रखना शाहपुर कंडी प्रोजेक्ट के बारे में। उझ प्रोजेक्ट है, ये भी उझ रिवर पे बनाया जा रहा है जो कि अगेन रावी रिवर की एक ट्रिब्यूटरी है। तो एक शाहपुर कंडी प्रोजेक्ट याद रखना है, शाहपुर कंडी प्रोजेक्ट जो कि आपका थीन डैम पे है। और दूसरा जो है आपका that is Ujh Ujh multipurpose project है जो कि आपका रिवर उझ जो कि ट्रिब्यूटरी है रावी रिवर की, उसके ऊपर आपका ये बना हुआ है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं सन के बारे में, सूरज जो है उसके बारे में। तो इसके बेसिक फैक्ट्स आपको याद रखने क्योंकि ये बहुत ज़्यादा आपके पूरा न्यूज़ में था। अच्छा, नोट्स कैसे बनाना है, जैसे मैंने आपको बताया कि अगर स्पीड ज़्यादा लगे तो पॉइंट फाइव सेवन फाइव जो भी है वो आप कर लेना, कम लगे तो बढ़ा भी सकते हो, ठीक है। बट इसमें हमें कोशिश करना है कि जो टाइम पीरियड है इस टाइम पीरियड में ज़्यादा से ज़्यादा टॉपिक्स कवर होने चाहिए। अब ऐसा नहीं कि दो टॉपिक्स लिए और उसमें पंद्रह मिनट लगा दिए, तो वो ध्यान रखना। अब देखो सन जो है उसके स्ट्रक्चर के बारे में आपको ध्यान में रखना है। तो देखो यहाँ पे जो अंदरूनी हिस्सा है उसको कोर कहते हैं, फिर रेडिएटिव जोन होता है, फिर कन्वेक्शन जोन होता है, फिर फोटोस्फीयर होता है, फिर क्रोमोस्फीयर होता है और फिर कोरोना होता है। तो कोरोना मतलब वो वाला जो अभी चल रहा है वो नहीं, सन के बाहरी जो आपकी लेयर है उसको कोरोना बोलते हैं, ठीक है। तो कोरोना वायरस यहाँ से नहीं है आपका, ये मतलब कोरोना पहले से जो वायरस आया उससे पहले से यहाँ पे ये नाम इसका कोरोना पड़ा हुआ है, ठीक है। तो ये corona, chromosphere, photosphere, convection zone और रेडिएटिव जोन। तो ये core, radiative zone, convection, photosphere, chromosphere, corona, तो ये सीक्वेंस आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना। कितने माइल्स का है वो इतना याद नहीं रहेगा तो उसको आप याद नहीं करें। तो यहाँ पे जैसे ये कोरोना हो गया, सोलर फ्लेयर्स, सोलर फ्लेयर्स भी एक टर्म इस्तेमाल होता है, we call it as solar flares. तो जैसे कई चार्ज पार्टिकल्स प्रेजेंट होते हैं, ये पार्टिकल्स प्रेजेंट होते हैं, उनमें चेंजेस होते हैं, उसमें एक्सप्लोशन आपके होते हैं, तो ये पार्टिकल्स एकदम से ऐसा रिलीज होते हैं इस तरीके से। तो ये जो आ, जो एक्सप्लोशन होता है, तो ये जो चार्ज पार्टिकल का एक झोंका सा आता है तो उसको सोलर फ्लेयर्स बोला जाता है, we call it as solar. तो ये पार्टिकल्स हमारे जैसे अर्थ में की तरफ भी जाते हैं और अर्थ की जो मैग्नेटिक फील्ड है वो हमें बचाती है इनसे। अगर अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड नहीं होगी तो ये पार्टिकल्स अंदर चले जाएंगे और फिर काफ़ी मतलब इम्पैक्ट डाल सकते हैं, ये आपको ध्यान में रखना। तो यहाँ पे ये माइल्स और कितने माइल्स तक है तो ये इतना याद नहीं रहेगा, सिर्फ आपको ये ध्यान में रखना सीक्वेंस। कोर है, रेडिएटिव जोन है, कन्वेक्शन जोन है, अलग अलग है। फिर आपका फोटोस्फीयर है, फोटोस्फीयर जो है डीपेस्ट लेयर है सन की, that we can observe directly, जो हम डायरेक्टली ऑब्जर्व कर सकते हैं, ठीक है। फोटोस्फीयर, तो फोटोस्फीयर क्या है, ये डीपेस्ट लेयर है किसकी, सन की। सन की जो है ये डीपेस्ट लेयर है आपको। क्रोमोस्फीयर की बात किया जाए, ये भी लेयर है सन की, इस इतने किलोमीटर से इतने किलोमीटर तक, बट कितना टेम्परेचर है, कितने किलोमीटर है वो नहीं, बस सीक्वेंस आप इसको याद रखना है, ये इंपॉर्टेंट है। अब देखो सोलर फ्लेयर्स क्या है। सोलर फ्लेयर्स क्या है, सडन एक्सप्लोजन ऑफ एनर्जी। तो यहाँ पे क्या है, जो चार्ज पार्टिकल्स जैसे मैंने आपको बताया, उन पार्टिकल्स की वजह से मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होती है और फिर कई बार एक्सप्लोजन भी होता है। तो वो जब ये इलेक्ट्रिकली चार्ज जो पार्टिकल्स हैं इनके इनकी वजह से जब चार्ज पार्टिकल्स है तो मैग्नेटिक फील्ड भी इसकी वजह से जनरेट होती है, और जब एक्सप्लोजन होता है तो ये जो एक झोंका सा या विंड सी बनती है इन चार्ज पार्टिकल्स की, उनको हम सोलर फ्लेयर्स कहते हैं। We call it as solar flare. जैसे आप ये देखो, ये एक्सप्लोशन आपका हुआ है, तो ये जो एक्सप्लोशन हुआ है तो यहाँ पे ये जो पार्टिकल्स ऐसे ही है, ये सोलर फ्लेयर्स हैं, these are the solar flares, ठीक है। ये आपके जो एक्सप्लोशन है ये सोलर फ्लेयर्स हम इनको कहते हैं, तो आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है। जैसे ये देखो, these are the solar flares, ये जो आप देख रहे हो we call them as solar solar flares. ये जो पार्टिकल्स आपके हैं इनको हम सोलर फ्लेयर्स कहते हैं। अब क्या है कि इसमें कई सारी आपकी रिसर्च जो है वो चलती रहती हैं। तो यहाँ पे एक I think एक है related with coronal heating problem. So यहाँ पे कोरोनल हीटिंग प्रॉब्लम ये एक पॉइंट है। कोरोनल जैसे कोरोना है उसकी हीटिंग से रिलेटेड कई इश्यूज हैं। So the core of the sun is at a temperature of about 15 million degree. Its outer layer the photosphere is is mere 5700 degree hot. तो यहाँ पे जो कोर का रीजन है सन का, वहाँ पे टेम्परेचर लगभग 15 मिलियन डिग्रीज है, और जो फोटोस्फीयर है, तो बाहरी हिस्सा है, वो लगभग 5700 डिग्री हॉट है। कोरोना की बात किया जाए, इट्स कोरोना और the outer atmosphere which stretches up to several million kilometre beyond its surface is much much hotter than its surface. अब देखो यहाँ पे इसी को कहा गया है कोरोनल हीटिंग प्रॉब्लम, मतलब कोर में टेम्परेचर जितना है उससे भी ज़्यादा कोरोनल टेम्परेचर है, तो इसको कोरोनल जो हीटिंग प्रॉब्लम ये शब्द इस्तेमाल किया गया है। तो अगर आपसे पूछे कोरोनल हीटिंग प्रॉब्लम जो है वो किससे रिलेटेड है, अगर पूछे रिसेंटली न्यूज़ में था और ये कोरोनल हीटिंग प्रॉब्लम किससे रिलेटेड है, ये किसी भी मैगजीन में आपको नहीं देखने को मिलेगा। तो कोरोनल हीटिंग प्रॉब्लम क्या है, it is related with the सन, सूरज से रिलेटेड है, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो प्रॉब्लम है इसमें मतलब ये क्या है कि जो सन है, सन का जो सबसे आउटर हिस्सा है जिसे हम कोरोना कहते हैं, तो ये जो कोरोना है इस आउटर लेयर जो है इसकी, इसका जो टेम्परेचर है that is comparatively higher than the core and photosphere से कंपेयर करें तो यहाँ पे ये बहुत ज़्यादा हायर टेम्परेचर है। तो कहा था what causes the atmosphere of the sun to heat up again तो the surface is cooler than the interior. तो यहाँ पे क्या ऐसा हो जाता है कि जैसे इंटीरियर है मतलब कोर है, फिर उससे ज़्यादा टेम्परेचर आपका मतलब उससे कंपेरेटिवली कम टेम्परेचर फोटोस्फीयर में है, फिर सडनली आपका कोरोना जो बाहरी हिस्सा है उसका टेम्परेचर इतना क्यों बढ़ जाता है। तो यहाँ पे एक टर्म है magnetic reconnection is a process where oppositely uh, polarity magnetic field lines connect and some of the magnetic energy is converted into heat energy and also kinetic energy which led to the generation of heating solar flare और solar jets. अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखो यहाँ पे क्या है, ऐसी चीज़ें किसी भी स्टैटिक किताब में नहीं मिलने वाली हैं। अब ये पॉइंट क्या कह रहा है कि ऐसा क्यों होता है। अभी ये भी हो सकता है जैसे आपसे पूछे which of the following factor is are responsible for coronal heating problem, कौन सा फैक्टर इसमें रिलेटेड है। तो यहाँ पे या फिर आपसे ये बन सकता है प्रश्न, which of the following statement is are true about magnetic reconnection, या फिर मैग्नेटिक रिकनेक्शन क्या होता है। तो ये ये चीज़ें, ये बहुत ही कंसेप्चुअल चीज़ें हैं। तो पहला पॉइंट जो मैंने आपको बताया that is coronal heating problem. अब जो कोरोनल हीटिंग प्रॉब्लम का मतलब क्या मैंने आपको बताया कि जो फोटोस्फीयर है उसके नीचे कोरोना है, उसके नीचे आपका कोर है, कोर के ऊपर फोटोस्फीयर, फोटोस्फीयर के ऊपर कोरोना है। तो कोरोना का टेम्परेचर क्यों इतना हायर होता है, उसके लिए रिस्पॉन्सिबल जो फैक्ट रिसर्च क्या कहती है that is magnetic reconnection. Magnetic reconnection का मतलब सिर्फ इतना है कि कुछ ऐसा चेंजेस होते हैं जो मैग्नेटिक फील्ड आपकी जनरेट होती है, क्योंकि चार्ज पार्टिकल्स हैं उसकी वजह से मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होती है, और ये मैग्नेटिक फील्ड ये आपकी हीट एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट आपकी होती है। तो इस वजह से जो कोरोनल पार्ट है जहाँ पे आपकी जो मैग्नेटिक फील्ड जो जनरेट हो रही है हायर, उसका प्रेजेंस है। इस मैग्नेटिक फील्ड जो है, ये मैग्नेटिक फील्ड it connects, और जो आपकी मैग्नेटिक uh, जो फील्ड है it connect line वो कनेक्ट होती है, और जो मैग्नेटिक एनर्जी जनरेट होती है because of the presence of the magnetic field, magnetic field की वजह से जो मैग्नेटिक एनर्जी है वो मैग्नेटिक एनर्जी हीट एनर्जी में कन्वर्ट होती है, ऑल्सो काइनेटिक एनर्जी, जिसकी वजह से ये हीटिंग होती है। तो ये जो प्रोसेस है इसको मैग्नेटिक रिकनेक्शन कहा जाता है। It is called as magnetic reconnection. और दूसरा पॉइंट आप याद रखो कि ये फिर आ, किससे रिलेटेड है, it is related with coronal coronal heating problem, ठीक है, it is related with coronal heating problem. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट ये फैक्ट है, थोड़ा सा ध्यान में रखना। नेक्स्ट देखते हैं, ये Studying P vivax malaria. तो पहला फैक्ट आप याद रखो, प्लास्मोडियम वाइवेक्स ये आपका किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है? मलेरिया के लिए आपका ये पैरासाइट रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है। मलेरिया के लिए आपके जो पैरासाइट रिस्पॉन्सिबल है उसका नाम क्या है? That is plasmodium vivax. और ये देखो इसमें एक टर्म यूज्ड है, जैसे जो मॉस्किटो आता है, जैसे ये आपका पैरासाइट है, अब क्या होता है कोई भी मॉस्किटो आता है, मॉस्किटो अपना जो भी आ, कुछ स्पोर्स छोड़ता है और ये कई बार आ, जब आप दवा खा लेते हैं सही भी हो जाता है, लेकिन ये स्पोर्स डॉर्मेंट स्टेज में प्रेजेंट रहते हैं, ठीक है। तो फिर धीरे धीरे जब इन्हें अपनी कंडीशन मिलती है तो ये दोबारा से आते हैं और दोबारा से बीमार कर देते हैं, ठीक है। ये एक है। तो ये जो इस तरीके के चुपचाप पैरासाइट्स प्रेजेंट होते हैं, इन्हें साइलेंट पैरासाइट भी कहा जाता है, और ये आपके लीवर में बहुत ही कम नंबर में प्रेजेंट रहते हैं और ये धीरे धीरे क्या है रिलैप्स हो सकते हैं, मतलब ये दोबारा से आपके आ सकते हैं, ठीक है। तो ये ये एक पॉइंट आपको ध्यान में रखना है। अब क्या है कि certain malaria endemic countries have even abandoned chloroquine for this vivax treatment, और यहाँ पे currently used anti relapse drug primaquine has been undesirable side effect. अब देखो यहाँ पे क्या है, आ, जैसे फॉर एग्जांपल रिलैप्स शब्द का मतलब क्या होता है कि जैसे अगर बीमार हो गया कोई, बीमार होने के बाद आपने दवा खाई, दवा खाने के बाद ठीक हो गया और फिर दोबारा से हो जाना, तो we call this as relapse. इसके लिए जो शब्द यूज होता है रिलैप्स। अब यहाँ पे आप याद रखो ये टर्म है रिलैप्स ड्रग। अब देखो ऐसी चीज़ें थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स लग रही होंगी, बट आपने अगर सेशन पहले देखा होगा तो मैंने कवर किया है। रिलैप्स ड्रग्स क्या होती हैं जो कि इस रिलैप्स को रोकती हैं। तो जैसे मलेरिया हुआ, मलेरिया फिर दोबारा से दवा हुआ खा लिया, फिर भी क्योंकि वो पैरासाइट डॉर्मेंट स्टेज में लीवर के अंदर प्रेजेंट है, ठीक है, लीवर के अंदर प्रेजेंट है ये ऐसे, तो जब भी कंडीशन आएगी तो ये मलेरिया आपका दोबारा से हो जाएगा। फिर उस उसको रोकने के लिए ये जो रिलैप्स ड्रग्स हैं, रिलैप्स ड्रग्स का इस्तेमाल आपका किया जाता है। अब ये रिलैप्स ड्रग्स का मतलब ये जो रिलैप्स को रोकने के लिए एंटी रिलैप्स ड्रग का इस्तेमाल आपका किया जाता है, उसमें से एक एग्जाम्पल है दैट इज प्राइमाक्वीन, ठीक है, एक जो एग्जाम्पल है प्राइमाक्वीन। दूसरा टर्म आप याद रखो that is G six P D deficiency. ये एक जेनेटिक डिसऑर्डर है और ये मेल्स को जनरली अफेक्ट करता है। और ये क्या है, जब body does not have enough enzymes called glucose six phosphate dehydrogenase, जब ये जो एंजाइम है ये नहीं होता है शरीर के अंदर, तब ये डेफिशिएंसी जिसे हम कहते हैं जी सिक्स पी डी डेफिशिएंसी, ये डेफिशिएंसी देखने को मिलती है। अब यहाँ पे जी सिक्स पी डी डेफिशिएंसी से रिलेटेड भी प्रश्न आपका आ सकता है। जैसा मैंने आपको कहा कि कोई इंडियन फॉरेस्ट सर्विस का प्रीलिम्स साथ में होता है तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी और इनके प्रश्न बहुत अच्छे खासे आते हैं, तो इनके लिए आपको जो बेसिक पढ़ते हो तो ठीक ही है, लेकिन इन चीज़ों के लिए भी आपको तैयार रहना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे जी सिक्स पी डी ये क्या है, it helps red blood cells work, it also protect them from substance substances in the blood that could harm them. तो ये जो G P, G six P D deficiency है, ये क्या है? ये एक जेनेटिक डिसऑर्डर है जो कि मेल्स को अफेक्ट करता है और जिसकी वजह से अगर ये डेफिशिएंसी है तो ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट डिहाइड्रोजनेस नाम का एंजाइम है वो प्रोड्यूस नहीं होता, और ये एंजाइम का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है हमारे जो रेड ब्लड सेल्स हैं उनके कार्य करने के लिए। नेक्स्ट है देखो याद रखो, दैट इज शार्क, इसे हम कहते हैं रीफ शार्क। तो रीफ शार्क्स क्या होती हैं? रीफ शार्क मतलब जो कोरल रीफ है, कोरल रीफ में जो शार्क्स हैबिटेशन, जो कोरल रीफ के हैबिटेशन में जो शार्क्स प्रेजेंट होती हैं, जैसे black tip reef shark, Caribbean reef shark, grey reef shark, white tip reef shark, अलग अलग जो ये रीफ रीफ शार्क्स हैं ये आपकी जो प्रेजेंट होती हैं, इन्हें हम कहते हैं रीफ शार्क। तो आपसे ये मतलब ये ध्यान में रखना है रीफ शार्क क्या होती हैं। Again I am stating geography, environment, science एक ऐसे, या साइंस एंड टेक्नोलॉजी और एग्रीकल्चर, ये ऐसे एरियाज हैं जहाँ पे बहुत अच्छे खासे प्रश्न आते हैं हर साल, है ना, थर्टी थर्टी फोर्टी फोर्टी प्रश्न आपके आ जाते हैं और इनके सोर्स आप फिर बाद में ढूंढते रहना पड़ता है। और ये सोर्स इनका क्या होता है कि जो स्टैटिक टॉपिक्स आप ये ऐसे चलते रहते हैं ना, जैसा अभी मैंने आपको ये डेफिशिएंसी बताया, कई कंसेप्ट बताया, तो वो उनको आपको अच्छे से कवर करना चाहिए, ठीक है। तो ये नोट्स आप थोड़ा बनाते रहें। यहाँ पे नेक्स्ट देखते हैं नाइनटीन्थ अमेंडमेंट। ये जो नाइनटीन्थ अमेंडमेंट है ये श्रीलंकन कॉन्स्टिट्यूशन का नाइनटीन्थ अमेंडमेंट है। अब इसमें आ, अब ये नाइनटीन्थ अमेंडमेंट का प्रोविज़न तो आपको याद नहीं करना है, बस आप ये ध्यान रखो ये किससे रिलेटेड है, श्रीलंकन कॉन्स्टिट्यूशन में चेंज करने से रिलेटेड है। और इसमें खास तौर से यहाँ पे जैसे इस अमेंडमेंट के तहत जो प्रेसिडेंट का टर्म है उसको रिड्यूस किया गया सिक्स टू फाइव ईयर्स, पार्लियामेंट का टर्म को भी पाँच साल के जो है वो आपका रिड्यूस कर लिया है, और प्रेसिडेंट जो है वो पार्लियामेंट को डिसॉल्व नहीं कर सकते हैं जब तक साढ़े चार साल आपके नहीं हो जाते। तो इस तरीके के कुछ चेंजेस आपके नाइनटीन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के अंदर किया गया है। तो ये है। अब इसको चेंज करने के लिए प्रेजेंट जो सरकार है उसने दूसरा अमेंडमेंट लेके आए। नेक्स्ट देखते हैं consumer price index. Consumer price index में अभी हाल में ही एक जो क्राइटेरिया है उसमें आई थिंक इंडस्ट्रियल वर्कर के लिए इसे एक बार चेक करना आप, सी पी आई I W का जो बेस ईयर है वो चेंज हुआ है, आई थिंक 2016 हो गया है, इसे एक बार आप चेक करना। तो consumer price index C P I, consumer, एक आपका होलसेल प्राइस इंडेक्स है, एक आपका कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स है, ये इकोनॉमी का टॉपिक बन जाता है। तो ये क्या है, रिटेल लेवल पे जो है, जैसे अगर आप किसी चीज़ को खरीदते हो, है ना, आप दुकान से खरीदते हो, तो उस लेवल पे, रिटेल लेवल पे जो प्राइस चेंजेस है उसको ये मेजर आपका करता है when you, है ना। तो जब आप कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, तो ये चार इसके क्राइटेरिया होता है, एक इंडस्ट्रियल वर्कर है, एग्रीकल्चर लेबरर है, रूरल लेबरर है, और ये आपका रूरल अर्बन कंबाइंड है। तो ये चार आपके टाइप्स होते हैं सीपीआई के। अब ये प्रश्न आपसे बन सकता है कि पहली जो तीन है ये लेबर ब्यूरो के द्वारा कंपाइल किया जाता है, मतलब इंडस्ट्रियल वर्कर, एग्रीकल्चर लेबरर और रूरल लेबरर, इनका जो कार्य है ये लेबर ब्यूरो के द्वारा किया जाता है। और चौथा जो कंबाइन है ये आपका सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा किया जाता है, क्योंकि देखो ये कंबाइंड है तभी कंबाइन, कंबाइन का काम तो स्टैटिक्स वाले जो ऑफिसर्स हैं वो करेंगे, तो लेबर ब्यूरो इन तीनों को करके दे देता है। फिर ये कंबाइन करने का काम कौन करता है? चौथा जो कंबाइंड रूरल अर्बन का आता है वो आपका सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा होता है। तो ये प्रश्न आपके लिए बन सकता है कि ये सीपीआई कौन कंपाइल करता है, तो यहाँ पे अगर मान लो दोनों ऑप्शन दिया तो दोनों सही होंगे, अगर लेबर ब्यूरो दिया तो लेबर ब्यूरो उसका आंसर होगा, ठीक है। फिर एक होता है कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन। ये क्या होता है? कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन का मतलब क्या होता है? सिंपल सी चीज़ है, कोई भी प्रोडक्ट है, उस प्रोडक्ट को जब आप प्रोड्यूस करते हो, उस प्रोडक्ट को अगर आप प्रोड्यूस करते हो, उस प्रोडक्ट को बनाने के लिए बहुत सारे रॉ मटेरियल्स बनते हैं। अगर वो रॉ मटेरियल के प्राइसेस आपके बढ़ते चले जाएंगे तो वो फिर क्या होगा, it will result into cost push inflation. एक होता है जैसे डिमांड सप्लाई के बीच में गैप होगा तो डिमांड हायर होगा, सप्लाई कम होगा तो वहां पे इन्फ्लेशन होगा। एक क्या होगा कि जो प्रोडक्ट है उस प्रोडक्ट के लिए जो चीज़ें चाहिए, लेबर भी चाहिए, रॉ मटेरियल भी चाहिए, अगर उनका प्राइस आपका बढ़ता चला जाएगा तो ये क्या होगा, it will result into cost push, cost push inflation. Next देखो लॉयर जिरगा, लॉयर जिरगा जिसे ग्रांड काउंसिल भी कहा जाता है पश्तो के, और ये क्या है, ये ट्राइबल रिलीजियस पीपल जो अफगानिस्तान के हैं वो मिलते हैं, बैठते हैं और पूरा देश के बारे में डिस्कस करते हैं, तो ये लॉयर जिरगा कहते हैं इसको, ठीक है। तो ये टर्म आपको याद रखना है। आ, उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं ट्रैफिक। ये ट्रैफिक आप याद रखो। Wild life trade monitoring network, ये आपका ये joint programme is a joint programme of W W F and I U C N, International Union for Conservation of Nature. तो जो ट्रैफिक है, ट्रैफिक का कार्य क्या है, ये पूछा हुआ एक बार आपने शंकर ias में भी पढ़ा होगा, एक जो किताब है आपका। यहाँ पे क्या है कि ये इंश्योर करता है that trade in wild plants and animal is not a threat to the conservation of nature. तो खास तौर से जो वाइल्ड लाइफ ट्रेड होता है उसको मॉनिटर, जो एकदम नज़र रखने का काम है, तो वाइल्ड लाइफ ट्रेड के मॉनिटर नेटवर्क है ये, जिसे ट्रैफिक है। तो ये जॉइंट प्रोग्राम डब्ल्यू डब्ल्यू एफ और आई यू सी एन दोनों का है। और साइट्स के बाद जो है आपका जो कन्वेंशन है, central convention on international trade in endangered species, इसके बाद ये जो ट्रैफिक है, ट्रैफिक है ये इसको और अधिक रेपुटेशन मिली, क्योंकि साइट कन्वेंशन सबने रेटिफाई किया और उसके बाद ये था कि जो भी फ्लोरा फौना है इसका इलीगल ट्रेड ना हो सके, तो उसको मॉनिटर करने का काम किसका है, ट्रैफिक का है, ठीक है। तो ट्रैफिक क्रिएट कब की गई, 1976 के अंदर। ये पॉइंट्स आपको ध्यान में रखने हैं। नेक्स्ट देखते हैं राइट टू इंटरनेट एक्सेस। तो राइट टू इंटरनेट एक्सेस में आपको इसे ये याद रखना, अगर आपसे ये पूछा कि राइट टू इंटरनेट एक्सेस क्या है, तो ये राइट टू आप कह सकते हो फंडामेंटल राइट इसे कंसिडर किया गया है, ठीक है। ऑनरेबल कोर्ट ने इसको फंडामेंटल राइट के रूप में कहा है। क्यों कहा है? क्योंकि right to freedom of expression and opinion और दूसरा बेसिक फंडामेंटल ह्यूमन राइट्स का ये इसको इंक्लूड किया गया है, इसमें मतलब इसको कंसिडर किया गया है। तो right to freedom of expression and opinion और फंडामेंटल ह्यूमन राइट्स के लिए राइट टू इंटरनेट एक्सेस की अगर आप बात करो, इसको इस कंटेक्स्ट में कंसिडर किया गया है। और केरला हाई कोर्ट ने ये I think ये जो 2019 में इसको, इसे फंडामेंटल राइट का हिस्सा बना है, आ, है ना। Have access to the internet is a part of fundamental right to education as well as right to privacy under article 21 of the constitution. अब ये लाइन याद रखना, ठीक है, पॉलिटी के लिए। अब ये सब चीज़ें लक्ष्मीकांत में आपको नहीं मिलेंगी, बाद में अपडेट हो जाएगा, लेकिन ये ध्यान में रखना है क्योंकि ये ऐसे प्रश्न आते हैं कि राइट टू इंटरनेट एक्सेस क्या है, आज जैसे पूछा ना राइट टू वोट क्या है, फिर बाद में डिबेट चलता रहता है, मतलब आंसर की जब आती है तो उसके लिए, तो ये थोड़ा सा आपको ध्यान में जो है रखना है, ठीक है। सो इतना ही आज के लिए। I hope ये सेशन आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। आप सेशन लाइव देख रहे हैं, लाइक बटन जरूर से प्रेस करें, शेयर जरूर से करें। आ, कल मिलता है नाइन ओ क्लॉक को। Thank you everyone, thank you.